दोस्तों ये बात है दिसंबर 2006 की, जब कोहली सर दिल्ली के लिए रणजी ट्रॉफी खेल रहे थे। एक खास टेस्ट मैच था कर्नाटक के खिलाफ जो कि वो इस टाइम पर खेल रहे थे और इसी टेस्ट मैच के दूसरे दिन ही कोहली को पता चलता है कि उनके पिता प्रेम कोहली जी का निधन हो गया है। लेकिन मैच में दिल्ली की स्थिति बहुत ही ज्यादा खराब थी। ऐसा इसीलिए था क्योंकि कर्नाटक ने पहली पारी में खेलते हुए 446 रन बना दिए थे और दिल्ली यहाँ पर पांच विकेट खोकर 59 रन पर खेल रही थी। दूसरे दिन का खेल खत्म होने तक क्रीज पर Virat Kohli सर और पुनीत बिष्ट खेल रहे थे और दिल्ली का स्कोर चल रहा था 103 रन। यहाँ पर दिल्ली के कोच चेतन चौहान और उनके बाकी टीम मेंबर ने कहा कि कोहली आप ये मैच छोड़कर तुरंत घर चले जाइए। वहीं पर कोहली सर ने ज्यादा कुछ नहीं कहा, उन्होंने सिंपल कहा वह टीम के साथ ही रहेंगे और उन्होंने अगले दिन बल्लेबाजी करते हुए 90 रन की शानदार पारी खेली और पुनीत बिष्ट के साथ छठे विकेट के लिए 152 रन की पार्टनरशिप भी लगाई और उसी के साथ दिल्ली को फॉलो ऑन से भी बचाया। के बाद वो तुरंत अपने पिताजी के अंतिम संस्कार के लिए निकल गए।